हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel education Tak में। तो वैसे स्टूडेंट जो इस बार इंटर पास हुए हैं, ग्रेजुएशन में एडमिशन लेना चाहते हैं, तो इस वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखिएगा ध्यान से। इस वीडियो में फ्रेंड आपको बताने वाला हूं कि बिहार के किसी भी यूनिवर्सिटी में आप नामांकन लेना चाहते हैं ग्रेजुएशन में, तो यहां पर डेट आ चुका है। तो दोस्तों आप लोग वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। इस वीडियो में आपको पूरी की पूरी आपको जानकारी देना देने वाला हूं कि कब से कब तक आपका यहाँ पर एडमिशन होगा और आपको इसमें डॉक्यूमेंट क्या लगेगा, एडमिशन की प्रक्रिया क्या है और आपका कितना फ़ी लगने वाला है। तो आप लोग वीडियो को पूरा ध्यान से लास्ट तक देखिएगा। और दोस्तों इस इस चैनल पर पहली बार नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके बगल के बेल घंटी ज़रूर से दबा लीजिएगा। तो फिर चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर स्क्रीन पर नामांकन के समय ही हॉस्टल होगा आवंटित, पीयू में आज से एडमिशन के लिए करें ऑनलाइन आवेदन। फ्रेंड patna university में आज से आपका एडमिशन जो कि स्टार्ट हो चुका है, आप आज से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो फ्रेंड अब बात करते हैं कि आपका ये कब से आपका यहाँ पर एडमिशन के लिए यहाँ पर जो ऑनलाइन आवेदन होगा, लिंक कब से एक्टिवेट होगा, कब से आज इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, तो पूरी खबर यहाँ पर बता देते हैं आपको। तो ध्यान से वीडियो को देखिएगा लास्ट तक। patna university में सत्र 2020 से 21 में एडमिशन प्रक्रिया गुरुवार से शुरू हो जाएगी। वहीं पीयू का नया सत्र कोविड नाइन्टीन के कारण लगभग डेढ़ माह की देरी से 24 अगस्त को शुरू होगा। इससे पहले एडमिशन के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया 30 अप्रैल से शुरू होगी और वहीं स्नातक, स्नातकोत्तर, सेल्फ फाइनेंस, वोकेशनल आदि सभी पाठ्यक्रमों के लिए आवेदन 20 जून तक किए जा सकते हैं। इसके बाद 28 जून से प्रवेश परीक्षाओं का सिलसिला शुरू होगा जो 18 जुलाई तक चलेगा। फिर इसमें आपको यहाँ पर प्रवेश परीक्षा लिया जाता है, उसके बाद ही आपका इसमें एडमिशन होता है। ये patna university का है। और अब बात और इस वीडियो में आगे बात बताएंगे कि बिहार के किसी भी यूनिवर्सिटी में आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको कब से कब तक एडमिशन लेना है। वहीं फिर आगे आगे बात करें तो जबकि एमबीए में कैट के स्कोर कार्ड पर इंटरव्यू के माध्यम से एडमिशन होगा, वहीं स्नातक के सभी पाठ्यक्रमों में एडमिशन एंट्रेंस टेस्ट के जरिए होगा। इसका भी शेड्यूल पीयू की वेबसाइट पर देख सकते हैं। पीयू ने अभी एलएलबी का शेड्यूल जारी नहीं किया है। एलएलबी की प्रवेश परीक्षा का तिथि बार काउंसिल ऑफ इंडिया से अनुमति मिलने के बाद जारी की जाएगी और री री एडमिशन 1 से 31 जुलाई तक होगा। कोटा के तहत एडमिशन 20 अगस्त तक होगा। कैजुअल वैकेंसी पर अंतिम एडमिशन 15 सितंबर तक होगा। इंडक्शन मीट 17 से 22 अगस्त के बीच होगा और क्लास आपका 24 अगस्त से शुरू हो जाएगा। अब एडमिशन के समय ही मेरिट वालों को अब मिलेगा हॉस्टल, यानी कि फ्रेंड आपको हॉस्टल लेना है तो आपको यहाँ पर एडमिशन के समय ही जो मेरिट वाला है उन्हीं को यहाँ पर हॉस्टल अलाउड किया किया जाएगा। तो चलिए पूरी खबर को यहाँ पर देख लेते हैं, हॉस्टल कैसे आपको लेना होगा। अब होस्ट स्टूडेंट को ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म के दौरान ही हॉस्टल लेना है या नहीं, यह कॉलम क्लिक करना होगा। जब आप फिर यहाँ पर ऑनलाइन एडमिशन के लिए फॉर्म आप अप्लाई करेंगे, उसी समय आपको यहाँ पर आपका जो कॉलम आ जाएगा उसमें आपको क्लिक करना है कि हॉस्टल लेना है या नहीं लेना है। टेस्ट के बाद तैयार मेरिट लिस्ट के अनुसार ही हॉस्टल भी आवंटित किया जाएगा। इसलिए dean student welfare professor N K Jha ने कहा कि एडमिशन फॉर्म भरने के दौरान स्टूडेंट को हॉस्टल के कॉलम में भी चिन्ह लगा देना है। इंट्रेंस टेस्ट से एडमिशन की प्रक्रिया, आपको यहाँ पर पीयू में एडमिशन के लिए आपको फिर एंट्रेंस टेस्ट देना होता है, उसके बाद ही आपका एडमिशन होता है। तो यहाँ पर देख लेते हैं एंट्रेंस टेस्ट से एडमिशन की प्रक्रिया का पूरा यहाँ पर। तो एंट्रेंस टेस्ट आपका जो है स्टूडेंट तीस अप्रैल से बीस जून तक P P U O O online dot C O dot in यह वेबसाइट दिया गया है। पटना यूनिवर्सिटी का दो वेबसाइट दिया गया है, Patna university dot A C dot in और P U online dot C O dot in. इसका जो ये वेबसाइट है इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, वहां से जाकर आप इसका वेबसाइट पर आ जाइएगा और वहां से ऑनलाइन आप आवेदन कर पाएंगे। यहाँ पर देख सकते हैं P U common entrance test P U C T के लिए फॉर्म भर सकते हैं। टेस्ट के लिए एक कॉमन फॉर्म पीयू की वेबसाइट पर ऑनलाइन भरना होगा और इसके लिए परीक्षा फीस जो कि आपको रखा गया तीन सौ रुपये देने होंगे, आपको ऑनलाइन पेड करना होगा। तीनों संकाय में आवेदन के लिए तीन तीन सौ रुपये देने होंगे। अगर आप यहाँ पर फिर बी ए और बीएससी और बीकॉम यानी कि तीनों में किसी में आपको एडमिशन लेना है तो आपको तीन सौ रुपये आपको यहाँ पर ऑनलाइन फॉर्म में के समय आपको पेड करना होगा, कटाना होगा पैसा आपको ऑनलाइन के माध्यम से। उसके बाद फिर अब बात कर लेते हैं कि एडमिशन में महत्वपूर्ण तिथियाँ व सीटें आपको कितना है और क्या कौन कौन से डेट में आपको महत्वपूर्ण तिथि यहाँ पर दिया गया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं आवेदन का दिया गया है तीस अप्रैल से बीस जून तक। इसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं और आपका जो एडमिशन होगा आपका एक जुलाई से चौदह अगस्त तक चलेगा एडमिशन की प्रक्रिया। उसमें इंडक्शन मीट दिया गया है सत्रह से बाईस अगस्त तक होगा इंडक्शन मीट और सत्र की शुरुआत जो कि आपको क्लास स्टार्ट होगा चौबीस अगस्त से। और फिर आपको बात कर लेते हैं कि यहाँ पर आपका सीट कितना है, तो किस स्ट्रीम में कितने सीटें हैं, कौन सा यहाँ पर देख सकते हैं। साइंस से अगर आप कहते हैं साइंस कॉलेज में तो यहाँ पर कोर्स दिया गया, इधर सीट दिया गया बीएससी छः सौ, बायोटेक्नोलॉजी तीस, बीसीए तीस, इन्वायरमेंट साइंस तीस। वहीं बात करें महिला मगध महिला कॉलेज का तो यहाँ पर बीए में चार सौ पचास, बीएससी में दो सौ पैंसठ, बीकॉम में तीन सौ पचास, B S B C A science चालीस, बीसीए आर्ट्स चालीस, बीबीए साठ, बी एस डब्ल्यू साठ सीटें हैं। वहीं बीएन कॉलेज की बात करें तो बीएन कॉलेज में आपको छः सौ सीटें यहाँ पर है। बीए में, बीएससी में साढ़े तीन सौ है, बायोटेक्नोलॉजी में तीस है, बीसीए साइंस में तीस है, बीसीए आर्ट्स में तीस है, बीबीए में साठ है, फंक्शनल इंग्लिश में तीस है। वहीं अब बात करें वाणिज्य कॉलेज की तो वाणिज्य कॉलेज में आपको यहाँ पर बीकॉम यहाँ पर 400 सीटें हैं। वाणिज्य कॉलेज में, लॉ कॉलेज में आपको एलएलबी के लिए यहाँ पर 320 सीटें हैं। और पटना कॉलेज में आपका बीए में 600 है, बीसीए में 30 है, बीएमसी में 60 है, वही बीबीए में 60 है। और वहीं आर्ट्स कॉलेज की बात करें तो आर्ट्स कॉलेज में आपको यहाँ पर बी ए एफ है यहाँ पर दिया गया है, आपका 60 सीटें यहाँ पर दिया गया है। अब फिर यहाँ पर आप आगे बात करते हैं, यहाँ पर दिया गया है कि जो आपको यहाँ पर पाठ्यक्रम है वह तिथि दिया गया है, विषय और तिथि, तो यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर पूरा आपको डिटेल में मिल जाएगा, तो आप लोग अच्छी तरीके से देख लीजिएगा। यहाँ पर मैं आपको स्नातक के लिए बात कर लेता हूँ तो स्नातक सामान्य पाठ्यक्रम के लिए बी ए बी कॉम अट्ठाईस जून दिया गया है, बी ए अट्ठाईस उनतीस जून, बी एस सी दो जुलाई और बी एफ ए अट्ठाईस जून है। वहीं स्नातक वोकेशनल पाठ्यक्रम की बात करें तो यहाँ पर लाइब्रेरी साइंस आठ जुलाई, B C A in C A चार जुलाई, बी एन सी चार पाँच जुलाई, बी बी एफ सात जुलाई, मास कम्युनिकेशन बारह जुलाई, सोशल वर्क तेरह जुलाई, बायोटेक्नोलॉजी आठ जुलाई, फंक्शनल इंग्लिश एक जुलाई, एनवायरनमेंट साइंस चार जुलाई। ये आपको यहाँ पर महत्वपूर्ण आपको दिया गया है पाठ्यक्रम और इसका तिथि दिया गया है कि जो आपका यहाँ पर इंट्रेंस टेस्ट लिया जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ पर यह है पटना यूनिवर्सिटी की तरफ से आपका यहाँ पर आज से एडमिशन स्टार्ट हो चुका है। और वहीं बात करें कि बिहार के और जो अलग जो यूनिवर्सिटी है और भी यूनिवर्सिटी उसमें एडमिशन कब से होगा, तो यहाँ पर आपका जो कि क्या बोला, बोला जाता है वीर कुंवर सिंह यूनिवर्सिटी में आपका डेट आ चुका है। और जो बिहार यूनिवर्सिटी मुजफ्फरपुर में उसका डेट अभी नहीं आया है। यहाँ पर लॉकडाउन ख़त्म होने के बाद वहाँ पर आपका डेट आएगा, तो आपको वीडियो के माध्यम से सबसे पहले प्रोवाइड कर दूँ जो जो एडमिशन जो जो यूनिवर्सिटी का यहाँ पर नामांकन प्रक्रिया जो कि ऑनलाइन होने वाला है, जैसे ही डेट आएगा आपको वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करवा दूंगा। और दोस्तों यहाँ पर जो भी वीर कुंवर सिंह यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं वहाँ पर नामांकन लेना चाहते हैं, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ पर उसका डेट आ चुका है, वहाँ से आप लोग देख लीजिएगा आपको वीडियो को पूरा लास्ट तक। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो छोटा सा पसंद आया होगा, तो आप लोग वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए सभी दोस्तों के पास में, जितने भी आपके फ्रेंड उनके पास जरूर से शेयर कीजिए। जो ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन में एडमिशन लेना चाहते हैं उनके पास ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। और दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।